नमस्कार साथियों, मैं s.s. mudhgal करता हूं आप सभी का स्वागत MUDGAL CLASSES के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। तो जैसा कि हमने अलाउद्दीन खिलजी वाली पिछली वीडियो में देखा था, वहां पर हमारे कुछ टॉपिक्स जो हैं वो छूट गए थे, लेकिन इस बार जो है हम इस वाली वीडियो में खिलजी वंश का अंत पढ़ेंगे, जिसके अंदर हम मेनली पढ़ेंगे मुबारक शाह खिलजी और खुसरो शाह के बारे में। लेकिन उससे पहले हम अलाउद्दीन खिलजी के बारे में कुछ टॉपिक्स छूट गए थे तो उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा किए गए कार्य, इसमें ये टॉपिक हमारा छूट गया था। तो इसने सबसे पहले क्या किया, जनता पर जजिया कर लगाया। जजिया मैंने आपको बता रखा है, जजिया क्या होता है जल्दी से कमेंट कीजिए। उसके बाद जो है इसे इसने जो है जनता पर घरई और चराई कर, कर लगाए। घरई कर बोलते थे मेनली हाउस टैक्स को, हाउस टैक्स बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद चराई होता था जो हमारा चारागाह वगैरह पे कर लगाए जाते थे, उसे चराई कर बोलते थे, मवेशी कर। उसके बाद इसने जो है एक विभाग की स्थापना की जिसका नाम था दीवान मुस्तखराज। और वो जो दीवान मुस्तखराज था ये मेनली जो है भ्रष्टाचार को मिटाने के लिए और कर वसूली के लिए बनाया गया था, ठीक है। उसके बाद इसने दिल्ली में जो है अलाई मीनार, अलाई दरवाज़ा और सीरी के किले का निर्माण करवाया। उसके बाद इसने जो है हौज खास में स्थित चार मीनार का निर्माण करवाया। इसने एक प्रथा की शुरुआत की जिसका नाम था हुलिया और दाग प्रथा। हुलिया का मतलब ये जितने भी हमारे इसके मतलब सेना में सैनिक होते थे उन सब का एक हुलिया तैयार करवाता था। और जो दाग प्रथा थी ये थी घोड़ों पर दाग दिए जाते थे। दाग का मतलब कि ये हमारी ही सेना का घोड़ा है, ठीक है। उसके बाद इसने ही बाज़ारों में सबसे पहले मूल्यों को मतलब मूल्यों को निर्धारित किया था, वस्तुओं के मूल्यों को निर्धारित किया था कि कौन सी वस्तु कितने मूल्य की होगी। मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने वाला पहला सुल्तान था कौन? अलाउद्दीन खिलजी, यानी जिसने मुद्रास्फीति को सबसे पहले नियंत्रित किया था उसका नाम था क्या? अलाउद्दीन खिलजी। उसके बाद मृत्यु जो हुई इसकी 1316 में दिल्ली में हुई। और जब दिल्ली में मृत्यु हुई तो मकबरा भी, सीधी सीधी बात है कि मकबरा भी कहाँ होगा? दिल्ली में होगा। उसके बाद इसका उत्तराधिकारी इसका पुत्र बना जिसका नाम था क्या? मुबारक शाह खिलजी, ठीक है। अब मुबारक शाह खिलजी के बारे में देख लेते हैं। चार साल का पीरियड रहा इसका, अयोग्य सुल्तान था 1316 से और 1320 ईस्वी तक। मुबारक शाह खिलजी जो था सबसे पहली चीज़ अयोग्य सुल्तान था। दूसरा, खुद को ही खलीफा घोषित करने वाला पहला सुल्तान और अपने दरबार में औरतों के कपड़े पहनकर आने वाला पहला सुल्तान था। और देखो सबसे पहली बात है अयोग्य सुल्तान था, केवल चार साल ही राज कर पाया। और उसके बाद है 1320 में इसे सिंहासन से हटाकर गद्दी पर कौन बैठ गया? खुसरो शाह। अब ये खुसरो शाह कौन था? ये था कन्वर्टेड मुस्लिम। कन्वर्टेड मुस्लिम का मतलब जो आ, मैंने पिछली वीडियो में डिस्कस किया था कि जब मंगोलों का आक्रमण हुआ था तो कुछ मंगोल्स जो थे वो हमारे भारत में ही रह गए थे, यानी वापस जो है मंगोलिया नहीं गए थे। तो वो जो है उसके बाद वो मुस्लिम धर्म में कन्वर्ट हो गए थे। तो उस उन्हीं में से था एक खुसरो शाह जो कन्वर्टेड मुस्लिम था। इसका विरोध जो है इसके एक पंजाब के इख्तिदार ने किया जिसका नाम था गाज़ी मलिक। ठीक है, जो गाज़ी मलिक था गा, गाज़ी मलिक ने इसका विरोध किया और इसको गद्दी से हटा दिया। ठीक है, अब गाज़ी मलिक के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। खुसरो शाह को गद्दी से हटाकर सिंहासन पर बैठा था कौन? गाज़ी मलिक। और सिंहासन पर बैठकर एक नए वंश की स्थापना की थी जिसका नाम था क्या? तुगलक डायनेस्टी। तुगलक डायनेस्टी जो है इसने स्थापना की तुगलक डायनेस्टी की, और ये आगे चलकर क्या कहलाया? गयासुद्दीन तुगलक कहलाया। कौन? गाज़ी मलिक। गाज़ी मलिक का ही नाम क्या है? गयासुद्दीन तुगलक है। ठीक है, उसके बाद जो है नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे गाज़ी मलिक और गयासुद्दीन तुगलक के बारे में, जिसका शासनकाल रहा तेरह सौ बीस से तेरह सौ पच्चीस ईस्वी तक। ठीक है, तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और अगर आपका कोई क्वेश्चन छूट गया है तो उसको कमेंट सेक्शन में लिखकर हमें बता दीजिएगा, हम नेक्स्ट वीडियो में उस क्वेश्चन को डिस्कस कर देंगे। ठीक है, तो टेक केयर, बाय बाय, और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। बिल्कुल ये आपको जो है मैं बिल्कुल रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। ठीक है, तो take care, bye bye, thank you, धन्यवाद, शुभ रात्रि।